मुद्दा यह नहीं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री होते हुए चुनावी सभाओं में ऐसे जहरीले बयान दे रहे हैं, ऐसे विवादास्पद बयान दे रहे हैं। मुद्दा यह नहीं है, मुद्दा यह है कि प्रधानमंत्री जानते हैं कि इस तरह के जहरीले बयान देकर अपने ही देश के नागरिकों के खिलाफ जहर उगलकर उन्हें वोट मिल सकते हैं। न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल के लब आज़ाद हैं तेरे। प्रधानमंत्री, आप जानते हैं आप क्या कर रहे हैं? आप देश की जनता को ज़ॉम्बीज में तब्दील कर देना चाहते हैं। आप में से जो लोग ज़ॉम्बीज के बारे में नहीं जानते, आपने अक्सर हॉलीवुड की फ़िल्मों में देखा होगा, ज़ॉम्बीज दरअसल इंसान होते हैं मगर उनके अंदर आत्मा नहीं होती है। उन्हें सिर्फ़ हवस होती है मांस की, उन्हें हवस होती है गोश्त की। वो बस चलते रहते हैं और जहाँ उन्हें कोई ज़िंदा चीज़ मिली उसे खाने का काम करते हैं। वो अपने दिमाग का इस्तेमाल नहीं करते हैं। प्रधानमंत्री, आप अपनी बयानबाजी से, आप अपनी राजनीति से क्या देश की जनता को इसी तरह के ज़ॉम्बीज में तब्दील कर देना चाहते हैं जिनमें सोचने समझने की क्षमता ना हो? मैं फिर आपसे पूछना चाहता हूँ, अपने ही देश के नागरिकों के खिलाफ जहर उगलना, बार बार कांग्रेस के घोषणा पत्र के बारे में झूठ बोलना, और याद कीजिए दोस्तों, मैं उन लोगों में से हूँ जो झूठ शब्द का इस्तेमाल अमूमन करता नहीं हूँ। मैं गलत बयानी शब्द का इस्तेमाल करता था, मगर प्रधानमंत्री ने तमाम लक्ष्मण रेखाएँ जो हैं उसे लांघ दी हैं। प्रधानमंत्री बार बार जहरीले बयान दे रहे हैं। अब उन्होंने वोट जिहाद की बात कर दी है। जी हाँ, वोट जिहाद, क्योंकि फर्रुखाबाद में सलमान खुर्शीद की कोई भतीजी है मारिया आलम खान, जिन्हें हम जानते भी नहीं हैं। मारिया आलम खान ने वोट जिहाद का जिक्र कर दिया। मारिया आलम खान जो कोई स्टार कैंपेनर भी नहीं है, मगर फर्रुखाबाद में वो कैंपेनिंग कर रही थी, उन्होंने वोट जिहाद शब्द का इस्तेमाल किया। प्रधानमंत्री ने बस उसे पकड़ लिया और उसके सहारे उनके विवादास्पद बोल सामने आए। सुनिए।
साथियों, इंडी गठबंधन की एक और रणनीति की पोल उसके ही नेता ने देश के सामने खोल दी है। अब इंडी गठबंधन ने मुसलमानों से वोट जिहाद करने को कहा है। अब बताइए, हमने लव जिहाद सुना था, लैंड जिहाद सुना था और वोट जिहाद, और वो भी पढ़े लिखे मुसलमान के परिवार से बात आई है।
प्रधानमंत्री, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, वोट जिहाद शब्द का इस्तेमाल क्या कांग्रेस आधिकारिक तौर पर कर रही है? समाजवादी पार्टी आधिकारिक तौर पर कर रही है? मारिया आलम खान को तो आप खुद भी नहीं जानते होंगे, आपके प्रचार तंत्र ने आपको उनके बारे में बताया होगा। मैं एक बात स्पष्ट कर दूँ, मारिया आलम खान ने जो कहा वो निहायत ही वाहियात बयान है। उन्हें इस तरह की शब्दावली का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था। मगर मैं सवाल पूछना चाहता हूँ, मारिया आलम खान कौन है?
अगर वो एक शब्दावली का इस्तेमाल कर रही हैं तो क्या प्रधानमंत्री एक राष्ट्रीय मंच पर उसका इस्तेमाल करेंगे? मगर सबसे शॉकिंग बात, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मानो एक मोर्चा खोल दिया है देश के मुसलमानों के खिलाफ। अब मैं उनका आपको एक और बयान सुनाता हूं। इस बयान में उनके मन में जो भावना है उसे देखिए। कह रहे हैं कि कांग्रेस मुसलमानों को पालता पोसता है। प्रधानमंत्री के हाव भाव देखिए, उनके शब्दों पर देखिए, उनके शब्दों के चयन को देखिए, जिससे पता चलता है कि वो किस तरह से इन चुनावों को जहरीला बना देना चाहते हैं। सुनिए,
भाइयों बहनों, कांग्रेस एससी एसटी ओबीसी को बहुत नाराज है, उनकी नोट वोट बैंक चली गई है और इसलिए हम नई साजिश रच रहे हैं और नई साजिश रची है। साथियों, आप सब जानते हैं कि दशकों से कांग्रेस का सबसे बड़ा वोट बैंक माइनॉरिटी का रहा है और उसमें भी मुसलमान। इस वोट बैंक को उन्होंने बहुत पाला पोसा है, बहुत खातिरदारी की है। बीते दशकों में क्षेत्रीय दलों ने कांग्रेस के इस वोट बैंक में भी सेंधमारी कर दी। जो प्रादेशिक पक्ष है ना, उन्होंने उसमें से उन, क्योंकि कांग्रेस दस बोलती थी वो बीस बोलते थे, कांग्रेस पच्चीस बोलती थी पचास बोलो, उनको पता चल गया है कि कांग्रेस को मारने का यही तरीका है। तो जो प्रादेशिक पक्ष पैदा हुए उसमें से बहुत सारे उन्होंने कांग्रेस को जो मोनोपोली थी माइनॉरिटी की, उस पर भी डाका डाल दिया।
याद कीजिए दोस्तों, अभी कुछ ही दिनों पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुसलमानों की तुलना घुसपैठियों से कर दी थी और उसकी कोई जमीन नहीं थी। प्रधानमंत्री ये बार बार कर रहे हैं। अभी टीवी नाइन को दिए गए इस इंटरव्यू में उन्होंने ये तक कह डाला कि राहुल गांधी को यह बताना चाहिए कि वायनाड के मुसलमानों के साथ उनका क्या समझौता है जो वो राष्ट्रीय तौर पर उसे लागू करना चाहते हैं। प्रधानमंत्री अफवाहबाजी कर रहे हैं, प्रधानमंत्री झूठ बोल रहे हैं। और अब यह बयान जो उन्होंने टीवी नाइन को दिए गए इंटरव्यू में कहा कि वायनाड के मुसलमानों के साथ क्या समझौता है, मैं आपसे समझना चाहता हूं प्रधानमंत्री कि आपने क्यों इस देश के मुसलमानों के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है। याद कीजिए, अटल जी ने कहा था कि चुनाव आएंगे जाएंगे मगर यह देश बना रहना चाहिए। प्रधानमंत्री को लग रहा है कि मैं जितने जहरीले बोल बोलूंगा मैं 400 के करीब पहुंचूंगा, क्योंकि अब की बार 400 पार। वैसे तो प्रधानमंत्री अब अब की बार 400 पार की भी बात नहीं कर रहे हैं, अब तो महज 272 सीटों की बात कर रहे हैं। 400 पार तो वो भूल गए हैं, मगर प्रधानमंत्री जानते हैं कि बहुमत का आंकड़ा तब ही हासिल होगा जब मैं इस तरह के जहरीले बोल बोलूंगा। और मैं आपसे फिर कहना चाहता हूं, आप जो इस देश की जनता है, जब भारतीय जनता पार्टी के नेता झूठ बोलते हैं, जब वो जहर उगलते हैं, चाहे आप हिंदू हो या मुसलमान हो या सिख हो, तो वो आपके मुँह पर एक करारा तमाचा मारते हैं। क्योंकि एक सभ्य समाज में इस तरह के जहर, इस तरह की गालियों की कोई जगह नहीं है। मगर स्वयं प्रधानमंत्री इन शब्दावली का इस्तेमाल कर रहे हैं। मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ, क्या प्रधानमंत्री को ऐसा करने का अधिकार है? आप देश की जनता की सोच को किसमें तब्दील कर रहे हैं? आपको लगता है कि अपनी राजनीति के चलते, आपको लगता है कि वोटों के लिए मैं लगातार लोगों की नसों में जहर प्रवाहित करता रहूँ, जहर इंजेक्ट करता रहूँ, और वही दिखाई दे रहा है उनके भाषणों में। हर भाषण में प्रधानमंत्री सिर्फ इतना ही कह रहे हैं और उसके अलावा कुछ नहीं। अब एक और बयान देखिए साहब, कायदे से चुनाव आयोग को इस मुद्दे पर एक्टिव होना चाहिए था। गुजरात जूनागढ़ में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, कांग्रेस पार्टी लोकतंत्र का चुनाव नहीं लड़ रही है, कांग्रेस ने यह चुनाव भगवान राम के खिलाफ बना दिया है। प्रधानमंत्री मुसलमानों का सहारा लेते हैं, पाकिस्तान का सहारा लेते हैं, राम का सहारा लेते हैं, मगर मुद्दों पर कभी नहीं आएँगे। मुद्दों पर आइए ना प्रधानमंत्री, महिला सम्मान की बात कीजिए, बेरोजगारी की बात कीजिए, महँगाई की बात कीजिए। और जहाँ तक महिला सम्मान की बात है तो साक्षी मलिक के इस सवाल का जवाब दीजिए। मैं आपको बतलाना चाहता हूँ, बृजभूषण शरण सिंह को टिकट नहीं मिला है कैसरगंज से, मिला है उनके बेटे करण भूषण सिंह को। आज आपकी एक महिला पहलवान साक्षी मलिक, जिन्हें सड़क पर दिल्ली पुलिस ने घसीटा था, आपसे एक सवाल पूछ रही हैं। मुद्दे पर आइए प्रधानमंत्री और इस सवाल का जवाब दीजिए। साक्षी मलिक प्रधानमंत्री से पूछ रही हैं, देश की बेटियाँ हार गईं, बृजभूषण जीत गया। हम सबने अपना करियर दांव पर लगाया, कई दिन धूप बारिश में सड़क पर सोए, आज तक बृजभूषण को गिरफ्तार नहीं किया गया है। हम कुछ नहीं मांग रहे थे, सिर्फ इंसाफ की मांग थी। गिरफ्तारी छोड़ो, आज उसके बेटे को टिकट देकर आपने देश की करोड़ों बेटियों का हौसला तोड़ दिया है। टिकट जाएगी तो एक ही परिवार में, क्या देश की सरकार एक आदमी के सामने इतनी कमजोर होती है? प्रभु श्री राम के नाम पर वोट चाहिए, उनके दिखाए मार्ग का क्या? मैंने अभी अभी आपको बताया, प्रधानमंत्री ने कहा कि कांग्रेस भगवान राम के खिलाफ चुनाव लड़ रही है। साक्षी मलिक, देश की बेटी, देश की आन बान शान, जिसने ओलंपिक में भारत का सीना जो है चौड़ा कर दिया था, उसके सवाल का जवाब दीजिए ना। वो आपसे पूछ रही है फिर से, प्रभु श्री राम के नाम पर वोट चाहिए, उनके दिखाए मार्ग का क्या? प्रधानमंत्री मुद्दे पर आइए, इन मुद्दों से आप क्यों भाग रहे हैं? बताइए, बृजभूषण की जगह उनके बेटे करण को आपने टिकट क्यों दिया?
आप सिर्फ चुनावों में जहर उगलने का काम कर रहे हैं और उसके अलावा कुछ नहीं। मुद्दों से आप लगातार भाग रहे हैं और अब आपको पाकिस्तान मिल गया। क्यों? क्योंकि सीमा पार पाकिस्तान के पूर्व मंत्री फवाद चौधरी ने राहुल गांधी का भाषण जो है उसके बारे में ट्वीट किया है। अब पाकिस्तान पकड़ लिया है प्रधानमंत्री ने। हकीकत क्या है मैं आपको बताता हूं। पाकिस्तान की बात जितना भारतीय जनता पार्टी करती है ना, मुझे तो कभी-कभी लगता है कि पाकिस्तान को प्रमोट कर रही है बीजेपी, उसके पर्यटन को बढ़ावा दे रही है बीजेपी। अब देखिए पाकिस्तान के बारे में प्रधानमंत्री क्या कह रहे हैं। कांग्रेस के लिए पाकिस्तानी नेता दुआ कर रहे हैं। आगे प्रधानमंत्री, संयोग देखिए आज भारत में कांग्रेस कमजोर हो रही है। मजा यह है कि यहां कांग्रेस मर रही है और वहां पाकिस्तान रो रहा है। कांग्रेस के लिए अब पाकिस्तानी नेता दुआ कर रहे हैं। शहजादे को प्रधानमंत्री बनाने के लिए पाकिस्तान उतावला है और कांग्रेस तो पाकिस्तान की मुरीद है ही। पाकिस्तान और कांग्रेस की यह पार्टनरशिप अब पूरी तरह से एक्सपोज हो गई है। प्रधानमंत्री, मेरे दो सवालों का जवाब दीजिए। जब आप 2019 में चुनाव लड़ रहे थे तब इमरान खान ने बाकायदा यह बयान दिया था कि शांति प्रक्रिया को बढ़ाने के लिए बहुत जरूरी है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दोबारा प्रधानमंत्री बने। यही नहीं, आईएसआई के पूर्व प्रमुख असद दुर्रानी ने किताब लिखी है द स्पाई क्रॉनिकल्स, और इस द स्पाई क्रॉनिकल्स में उन्होंने यह तक कहा है कि आईएसआई चाहता है कि मोदी ही प्रधानमंत्री बने रहें। अब इन दो चीजों के बारे में आपका क्या कहना है? फवाद चौधरी ने कहीं नहीं कहा कि मैं चाहता हूं कि राहुल गांधी प्रधानमंत्री बने। आईएसआई ने कभी नहीं कहा कि राहुल गांधी या कांग्रेस जो है वो सत्ता में आए, मगर यहां पर असद दुर्रानी जो कि पाकिस्तानी आईएसआई के पूर्व प्रमुख है, उनका बयान है। इमरान खान ने यही बात 2019 में कही थी, बताइए, मगर गोदी मीडिया इसकी चर्चा नहीं करेगा। पाकिस्तान को जितना प्रमोट भारतीय जनता पार्टी की राजनीति करती है ना, कोई और नहीं करता है। और सबसे शॉकिंग, अब प्रधानमंत्री की शब्दावली के जरिए कहीं ना कहीं देश का अपमान भी किया जा रहा है। गौर से सुनिएगा उनका एक बयान जो मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। दस साल पहले पूरी दुनिया भारत को बोझ समझती थी, कहती थी भारत खुद भी डूबेगा, हमें भी ले डूबेगा। कोई कहता था यह तो कंगाल कमजोर देश है। पड़ोसी आए दिन बम धमाके करते थे, निर्दोष लोगों को मौत के घाट उतारते थे। बड़ी बड़ी कंपनियां भारत आने का नाम तक नहीं लेती थीं। आज दुनिया में भारत का डंका बज रहा है और यह सब आपके एक वोट के कारण संभव हुआ है। पहली पंक्ति पर फिर निगाह डालिए। दस साल पहले पूरी दुनिया भारत को बोझ समझती थी, कहती थी भारत खुद भी डूबेगा और हमें भी ले डूबेगा। कोई कहता था यह तो कंगाल कमजोर देश है।
कोई जो भी कहता था, आप उस शब्दावली को दोहराएँगे, आप उन शब्दों को राष्ट्रीय मंच पर दोहराएँगे। एक अरसे से भारत के वजूद को यह दुनिया खत्म करना चाहती है प्रधानमंत्री, और आप इस तरह की शब्दावली को दोहराएँगे एक राष्ट्रीय मंच पर। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, किस देश ने कहा है कि भारत डूबेगा और हमें भी ले डूबेगा? आपको मैं याद दिलाना चाहता हूँ, इसी तरह से एक अंतर्राष्ट्रीय मंच पर प्रधानमंत्री बनने के बाद प्रधानमंत्री ने कहा था कि एक जमाना था, लोग कहते थे कहाँ आ गए, कैसा देश है। इस तरह के बयानात आपने अंतर्राष्ट्रीय मंच पर दिए थे प्रधानमंत्री, और अब आप ये कह रहे हैं, माफ कीजिएगा, भारत कभी कंगाल देश नहीं रहा है। 1990 के बाद से, जब से नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री बने हैं और उसके बाद उदारवाद की जो प्रक्रिया चली और भारत लिबरलाइज हुआ, उसके बाद से भारत तमाम अंतर्राष्ट्रीय देशों के लिए एक अट्रैक्टिव इंटरनेशनल डेस्टिनेशन हो गया है, एक आकर्षक निवेश करने वाला देश हो गया है। प्रधानमंत्री, आप तो बार-बार कहते हैं ना कि अमेरिका मेरा देश है। आप बार-बार Joe Biden, Donald Trump, Barack Obama के साथ अपनी दोस्ती की दुहाई देते हैं। अब आप जानते हैं अमेरिकी राष्ट्रपति का ताजा बयान आया है, गौर कीजिएगा। Joe Biden calls US allies India and Japan xenophobic, यानी कि दूसरे देशों से जो लोग आना चाहते हैं, बसना चाहते हैं, उनको लेकर उनका जो रवैया है उसी की बदौलत अमेरिका ने भारत को जीनोफोबिक बताया है। यानी कि बाहर से जो लोग आते हैं उनके खिलाफ उनका जो रवैया है वो बहुत शत्रुता भरा होता है। जीनोफोबिक शब्द का इस्तेमाल किया है। याद कीजिए, बराक ओबामा ने भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार की आलोचना की थी। वो बराक ओबामा जिसके साथ आप दोस्ती की दुहाई दिया करते थे। प्रधानमंत्री, मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ, जो बाइडेन का यह बयान है, भारत को जीनोफोबिक बताया गया है। मैं फिर आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ, ऐसे में 2014 के बाद दुनिया की निगाहों में भारत जो है मजबूत हुआ है या कमजोर हुआ है? याद कीजिए, जब कांग्रेस के बैंक खातों को आपने फ्रीज कर दिए थे, जब अरविंद केजरीवाल को आपने जेल में डाल दिया था, तब अमेरिका ने, जर्मनी ने, यहाँ तक कि संयुक्त राष्ट्र ने भी उसकी आलोचना की थी। ऐसा कब हुआ, मैं आपसे समझना चाहता हूँ। अंतर्राष्ट्रीय तौर पर तो आपकी सरकार की नीतियाँ, आपकी पॉलिटिकल पार्टी की नीतियाँ देश की भद पिटवा रही हैं, और आप देश के बारे में इस तरह के बयानात दे रहे हैं कि कंगाल हो गया, हमें तो खुद डूबेगा, हमें भी ले डूबेगा, इस तरह के बयानात आप दे रहे हैं। कल्पना कीजिए, यही बयान अगर राहुल गांधी ने दिया होता तो गोदी मीडिया ने उसकी बखिया उधेड़ दी होती, मगर नहीं प्रधानमंत्री, आपके बारे में कोई कुछ नहीं कहेगा। आप चाहे देश के बारे में कुछ कहें, मुसलमानों के बारे में कुछ कहें, कुछ भी कहते रहें, भाषाई मर्यादा आप उल्लंघन उसका करते रहें, आप जो भी कहते रहें, कोई आपको कुछ नहीं कहेगा, जो अपने आप में बहुत ही शर्मनाक है। और अभी एक महीना और बचा हुआ है, न जाने प्रधानमंत्री क्या क्या कहने वाले हैं।
ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, सबको सम्मति दे भगवान। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।